जय नमोस्तु। तत्त्वं चनंद आनंद मऊ चयन नंद सहाव। परम तत्व पद बिंद पौ नमियो सिद्ध स्वभाव। गुरु वेशे गुपति रुई गुपति ज्ञान सहकार। तारण तरण समर्थ मुनि गुरु संसार निवार। धम्म जो जिनवर हम अर्थति अर्थ है जो। भय विनाश भव जो मुनौ ममल ज्ञान पर लोय। देव को, गुरु को, धर्म को, शाजी को बारंबार नमस्कार हो। ओंकार ओंकार वेदांति शुद्धात्म तत्त्वं प्रेमामि नित्यं तत्त्वार्थसार्धं ज्ञानं मयं सम्यक् दर्शने त्वं सम्यक् चरणं चैतन्यरूपम्। बोलिए शह समय शुद्धात्म देवी की जय हो जय हो जय हो। आचार्य प्रवर सदगुरुवर तारण तरण जी महाराज जी की जय हो जय हो जय हो। अमृत रसायन झरती शुद्ध जिन देशना की जय हो जय हो जय हो। जिनेंद्र परमात्मा का अमृतदायिनी मंगलमय जीव के कल्याण हेतु, अर्थात जीव को जीवत्व के बोध कराने हेतु शुद्ध उपदेश। शुद्ध उपदेश क्या हो? जहां शुद्धता के अलावा अन्य कोई विषय ना हो, जहां नास्ति में अशुद्धता का क्षय हो और आस्ति में शुद्धता की व्यक्तता हो, बस वही शुद्ध शुद्ध उपदेश है। आस्ति में कथन होगा तो शाश्वत स्वरूप जयवंत है, नास्ति में कथन होगा तो कर्म कसाय भाव क्षीण हो जाने वाले हैं। ऐसा जहां उपदेश हो, निश्चय तत्व की प्रमुखता हो, वह शुद्ध उपदेश है। तत्व को मूल आधार में लेके जो अतीन्द्रिय स्वभाव कहा जाए, हम्म, तत्व को अपनी दृष्टि में लेके जो सूक्ष्म अतीन्द्रिय स्वभाव कहा जाए, जहाँ सूक्ष्म वस्तु स्वरूप का प्रतिपादन हो, हम्म, अज्ञान, भ्रम, भ्रांति, माया, मोह आदि इन सब शल्यों का अपने चित्त से निरोध हो और आत्म तत्व शुद्ध स्वभाव मालाय गुप्तम गुण सा स्वरूपम, अपने गुणों की गुण मालिका अंतर हृदय में गुथने लगे तो समझ लो शुद्ध जिन उपदेश जिनवर भगवान की वाणी प्रारंभ हो गई है। हम्म। यहाँ बुद्धि के क्षय उपशम के तो कोई कार्य ही नहीं है, यहाँ समझना समझाना तो कुछ है ही नहीं, यहाँ तो स्वयं समझना है और स्वयं को समझाना है। अर्थात स्वयं से स्वयं के अंतर का जो पुरुषार्थ है, स्वयं के स्वरूप की ओर ढलने का जो पुरुषार्थ है, वही जिन भगवान का उपदेश है। तो भाई आज क्या कह रहा है गुरु महाराज, अपना वांछन चल रहा है तेरह प्रकार के चारित्र का। कहाँ है भैया वो तेरह प्रकार का चारित्र? गुरु महाराज कह रहा है कि पूरे पूरे पिछहत्तर गुण जब मैं स्वरूप में कह रहा हूँ तो ये तेरह प्रकार का चारित्र भी आपके स्वरूप में है। कैसे? देखो, गुथस गूथो गुण गुणों को स्वस्वरूपम, अपने स्वरूप में गूथो। तो पूरे के पूरे गुणों को गूंथने का उपदेश तो अपने स्वस्वरूप के लिए है, अपने स्वस्वरूप में गूंथने के लिए है। पूरे के पूरे गुणों को गूंथने का जो भाव है वो तो स्वस्वरूप में गूंथने का भाव है। तो भैया स्वस्वरूप में अपना जो शुद्धात्म सत्ता है, जो अपना चेतन लक्षण में परमात्मा स्वरूप है, इसे स्वस्वरूप में गूंथने का उपदेश है ना। तो भाई तेरह प्रकार का चारित्र कहाँ मिलेगा आपको? आत्म स्वभाव की रमणता में। मैं इस विषय को रोज रिपीट करता हूँ। क्या, किस विषय को? कि भैया सकल चारित्र आत्म स्वभाव की रमणता का नाम है। आपके अंदर ये कोई भ्रांति हो क्रिया की, आपके अंदर कोई बाहर के संयोगों की कोई भ्रांति हो, वर्तमान में आपके निमित्त अच्छा नहीं है, संयोग अच्छा नहीं है, आपकी वर्तमान भूमिका में आपकी दशा अच्छी नहीं है, तो आप बाहर की दशा को बदलना चाहते हो, बाहर की दिशा को बदलना चाहते हो, भैया इसका नाम चारित्र नहीं है। हाँ, वो व्यवहार चारित्र आएगा, लेकिन यदि आपकी अंतर में आत्मरमणता की दशा है, अंतर में स्वभाव रमणता का आनंद है, अंतरोन्मुख दृष्टि है, बहिर् आत्मपने का त्याग है, गुणों में आचरण है तो ऐसी आत्मरमणता ही जिन शासन में चारित्र का मूल है। चारित्र खलु धम्मो, जिन शासन में, जिन भगवान की वाणी में चारित्र को ही धर्म कहा है। यहाँ बातों का जमा खर्च करने वालों के लिए कोई स्थान नहीं है, जो बातों का जमा खर्च करते रहते हैं कि हाँ बड़ी बड़ी बातें और आचरण में कुछ भी नहीं, दर्शन ज्ञान के आचरण से कोरे, या बड़ा बड़ा बाहर का आचरण और दर्शन ज्ञान में कुछ भी नहीं, दर्शन ज्ञान से कोरे, ऐसे जीवों के लिए कोई स्थान नहीं है जिन शासन में। यहाँ तो स्थान उन जीवों के लिए है जो दर्शन और ज्ञान से परिपक्व है। दर्शन ज्ञान चरणम, दर्शन ज्ञान में आचरण करना जो जानते हैं, दर्शन ज्ञान में आचरण करना अर्थात, अरे दर्शन ज्ञान में आचरण करना अर्थात जो आत्मा की अचिंत शक्ति है, क्या है भैया आप जैसे कि दर्शन ज्ञान में गुण कह रहे हो आप, जिसका कहा है जानना और देखना, ऐसी दर्शन ज्ञान की अचिंत जो दर्शन ज्ञान में चेतना है, दर्शन ज्ञान में जो अतीन्द्रिय आत्म स्वभाव है, ऐसे दर्शन ज्ञान के जो स्वभाव रूप आचरण है, अर्थात स्वयं के स्वभाव को जानना और देखना, स्वयं के स्वभाव को अनुभव करना, ये दर्शन ज्ञान का जो दर्शन ज्ञान में आचरण है, इसका नाम है चरणम, इसका नाम है चारित्र। स्वयं को देखना, स्वयं को जानना और स्वयं को जानते देखते हुए स्वयं में चरण करना और उस आचरण में स्व की स्थिरता को उपलब्ध कर लेने का नाम है सम्यक्ता चरण, स्वरूपाचरण चारित्र। और जब तक स्व की स्थिरता नहीं है, स्व की स्व में लीनता नहीं है, तब तक है सम्यक्ता चरण चारित्र। तो भैया यहाँ क्या कह रहे हैं आप, क्या कहना चाह रहे हैं? यहाँ तेरह प्रकार के चारित्र का वर्णन करते हुए कल अपन ने पंच महाव्रतों का स्वरूप तो अच्छे से अच्छे से अनुबोधन में लिया था, अच्छे से अपन ने भावना करी थी कि हाँ गुरुदेव पांच महाव्रत ये आत्मा का ही स्वभाव है। अहिंसा, सत्य आदि जो पांच महाव्रत कहे हैं, ये आत्मा का ही स्वभाव है, ये आत्मा की ही उत्पन्न होने वाली अचिंत व्यक्त सत्ता है। ये आत्मा के ही पांच गुण हैं जो पांचों पापों के सर्वथा अभाव से उपलब्ध होते हैं। तो पाप, पाप में मैं हूं ही नहीं, पाप मेरी आत्मा का स्वभाव है ही नहीं। तो भैया पाप मेरी आत्मा का स्वभाव नहीं तो क्या पुण्य है? हाँ, ना पाप मेरी आत्मा का स्वभाव है, ना पुण्य मेरी आत्मा का स्वभाव है। ये पुण्य पाप से जो परे है, जो शुभ अशुभ से परे है, वह परम पारिणामिक जो ध्रुव चेतना है, जो अहिंसामयी है। भैया जो अहिंसामयी है, जो सत्यमयी है, जो अचोरमयी है, जो ब्रह्ममयी है, जो परपुद्गल से बिल्कुल अलग स्वयं अपने परमात्म स्वरूप है, अपरिग्रहमयी है। इसे जो अपना शाश्वत ध्रुव स्वभाव है वह वही तो पंच महाव्रत है। पंच महाव्रत व्यवहार में देखने में आते हैं कि देखो पंच महाव्रतों का जो व्यवहार पालन है वह जीवों को आंखों से देखने में आता है, लेकिन पंच महाव्रतों का जो निश्चय पालन है वो ज्ञानियों को ही देखने में आता है। क्यों भैया ज्ञानियों को देखने में क्यों आता है? ज्ञानियों को देखने में इसलिए आता है कि ज्ञानी स्वयं उस ज्ञान रूप आचरण करते हैं ना। कहा ना चारित्र खलु धम्म, जिन शासन में चारित्र को ही धर्म कहा है। तो क्या कह रहे हो आप कि ज्ञानी स्वयं उस रूप ढलता हुआ है। ज्ञानी का दर्शन, ज्ञानी का ज्ञान, ये सीधा कहो, ज्ञानी का उपयोग स्वयं उस अपने अविनाशी चेतन स्वरूप में ढलता हुआ है। तो ज्ञानी का उपयोग अपने अविनाशी चेतन स्वरूप में ढलता हुआ होने के कारण ज्ञानी को ये पंच महाव्रत अपने स्वरूप से उपलब्ध दिखाई देते हैं, अपने स्वरूप से प्रकट दिखाई देते हैं। भैया कल पंच महाव्रतों का तो बहुमान अपन ने कहा था, कल, कल तक अपन ने पंच महाव्रतों की चर्चा तो करी थी, आज चर्चा है तीन गुप्ती और पांच समिति की, कि आचार्य जिन तारण तरण देव ने ये गुप्तियों का क्या स्वरूप दिया है। हम्म, मन गुप्ति, वचन गुप्ति, काय गुप्ति, ईर्ष्या समिति आदि, जो भाषा समिति, ऐशान समिति, आदान निश्चयन प्रतिष्ठापना, ये जो पंच समिति और जो अपने तीन गुप्ति हैं, इनका आचार्य देव क्या कह रहे हैं? गुरुदेव ये पहले ये भावना तो करो कि गुरुदेव ये जैसे पंच महाव्रतों का मिलान मुझ में हुआ था, ये सम्यक ज्ञान के गुणों का मिलान मुझ में हुआ था, सम्यक दर्शन के गुणों का मिलान मैंने किया था, जैसे सोलह कारण भावनाओं से मिलान मैंने अपनी आत्मा किया था, जैसे सिद्धों के गुणों से मिलान मैंने अपनी आत्मा का किया था, जैसे शुद्ध धर्म के लक्षण से, देव से, गुरु से, शास्त्र से मैंने अपनी चेतना का मिलान, अपने आचरण का मिलान किया था, वैसा ही मिलान अभी कितने से गुण बचे भैया? अभी कितने से बचे? पांच और तीन आठ।
तो भैया जि, जितना मिलान अपन ने आंशिक आंशिक रूप से इन गुणों का किया है, उतना ही मिलान इनसे भी होना चाहिए अपना। भैया वचन गुप्ती से भी होना चाहिए, मन गुप्ती से भी होना चाहिए, काय गुप्ती से भी होना चाहिए। भाई कैसे होगा? ये तो मन गुप्ती, वचन गुप्ती, काय गुप्ती, ये तो साधुओं का भेष है, क्योंकि उन्हें पर में कुछ करने का भाव नहीं है तो उनकी काय गुप्ती है, पर से कुछ बोलने का भाव नहीं है तो उनकी भैया वचन गुप्ती है। और भैया उनके मन में पर्याय को लेकर कोई चपलता नहीं है, सल विकल्प नहीं है, भद्र मनोयोगी है, श्रेष्ठ मनोयोगी है। भैया जिनकी जाति भद्र है, जिन जिनेंद्र परमात्मा जैसी जिनकी जाति है, इसे वीतरागी भावलिंगी महामुनिराज वह इन तीन गुप्तियों का पालन करते हैं। अपने आत्म स्वभाव में गुप्त होने का नाम गुप्ति है। तो वे शुद्ध उपयोगी वीतरागी भावलिंगी महामुनिराज अपने निराकार चेतन में स्वभाव में गुप्त है, शून्य समाधि में स्थित है। इसी शून्य समाधि में उपस्थित आत्म ध्यान में स्थित होने के कारण से, स्वयं में स्थित रहने के कारण से उन्हें ये तीन गुप्तियां हैं, जिन्हें अपन कहते हैं मन गुप्ती, वचन गुप्ती और काय गुप्ती। भाई ये तो ज्ञानी साधुओं का भेष है, अब हम कैसे इसमें मिलान करेंगे? वह इन तीन गुप्तियों में गुप्त है, वह इस समाधि में सदुपयोग की अवस्था में लीन है, लेकिन भैया वह इन गुणों का सकल पालन अर्थात सर्वता पूर्णता से पालन कर रहे हैं। भाई अपन, हाँ अब ये बात है कि अपन अपनी बात, अपन अपना मिलान कैसे करेंगे? तो एक बात बताओ, उनके पास यदि वचन गुप्ती है, एक बहुत अच्छा विषय है, आप बहुत गंभीरता से बहुत सरलता सुनो, बहुत आनंद आएगा। यदि उनके पास वचन गुप्ती है तो भैया अपने पास उन वचनों का श्रद्धा नहीं या नहीं है। यदि उनके पास काय गुप्ती है तो अपने पास इस काया से भिन्न निराकार स्वभाव का दर्शन है या नहीं है। यदि उसके उनके पास मन गुप्ती है तो अपने पास इस मन की मूर्छा से रहित अपने सत्य ज्ञान का, सम्यक ज्ञान का प्रकाश है या नहीं है। आनंद की बात है, गुप्त रहस्य है ये। उनके पास पूर्ण सकल आचरण है, हम्म, स्वरूपाचरण चारित्र है, लेकिन अपने पास सम्यक चरण चारित्र है या नहीं है। ऐसे ही मिलान हो सकता है भैया, ऐसे ही अनुमोदन हो सकता है।
ये रहस्य की बातें हैं। देखो, आप उनके गुणों का व्यवहारिक वर्णन सुन लो, कोई कोई लाभ नहीं पुण्य के अलावा। मात्र पुण्यवंत के रह जाएगा बस। लेकिन यदि आप अंतर से उनके गुणों का मिलान कर लो तो फिर पुण्य की बात ही नहीं है। फिर पुण्य पाप का कोई का कोई काम ही नहीं है। फिर जब अपने स्व स्वरूप में उन गुणों का मिलान करोगे, जब अपने शुद्ध स्वरूप में उन गुणों का मिलान करोगे तो फिर आचरण की बात है। फिर सम्यक्त चरण चारित्र की बात है। स्वरूपाचरण चारित्र की व्यक्तता को देख के यदि आपके अंतर में अपने स्वरूप का आचरण सम्यक्त चरण चारित्र उपलब्ध हो जाए तो समझ लो कि गुण से गुण का मिलान हो गया। गुणों से गुणों की व्यक्तता हो गई, क्योंकि गुणी जनों को देख हृदय में मेरे प्रेम उमड़ आवे। पढ़ना बहुत आसान है कि भैया गुणी जनों को देख हृदय मेरे प्रेम उमड़ आवे, अर्थात क्या करने के लिए? उनकी सेवा संवार करने के लिए नहीं भैया, बाहर में सेवा संवार का भाव तो अपने आप ही उत्पन्न होता है, ये तो पुण्य पाप के परिणामों से उपलब्ध होता है ना। लेकिन अंतर में उनके गुणों को देख के उनके गुणों से प्रेम उपलब्ध होने का अर्थ है, उनके गुणों से प्रीति उपलब्ध होने का अर्थ है कि भैया जैसा आचरण उनके अंतर में चल रहा है, जैसा अतीन्द्रिय रसपान भोग कर रहे हैं, जैसा शुद्ध उपभोग उनके चित्त में हो रहा है, वैसे गुणों की उपलब्धता यदि मेरे चित्त में हो जाए, मेरे अंतर में हो जाए, वैसा आचरण यदि मेरे अंतर में उपलब्ध हो जाए तो तो प्रेम उमड़ावे। इसका नाम है प्रेम। इसका नाम है प्रेम कि उनके गुण मुझे प्रिय लगने लगे। गुणों से प्रीति, दोषों से बेर नहीं, दोषों से कोई संबंध नहीं, दोषों से कुछ लेना देना नहीं, दोषों की कोई चर्या नहीं। गुणों से प्रीति, गुणों का बहुमान, गुणों की रुचि, गुण में रमणता की रुचि, गुण में आचरण की रुचि, क्योंकि फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं, चारित्र खलु धम्म, चारित्र का ही नाम धर्म है, चर्चा का नाम धर्म नहीं है। इस बात को सिद्धांत के रूप में अपनी दृष्टि में रखो कि चारित्र का नाम धर्म है, यदि वैसा सम्यक में आचरण है तो धर्म है, वही सिर्फ सम्यक की चर्चा है तो धर्म नहीं है। ज्ञान में वैसा स्वरूप का बहुमान है, गुण सा स्वरूपम कि वे अनंत गुणमय चैतन्यमय परमात्मा में हूं। यदि ज्ञान में ऐसा स्वरूपाचरण चारित्र की आंशिक भूमिका अर्थात सम्यक्ता चरण चारित्र है, निश्चय से अपने ध्रुव स्वभाव का बहुमान और गौरव है, तो तो चारित्र खलु धम्म, तो आप धर्मात्मा जी।
और यदि वैसा आचरण नहीं है, वैसी रुचि नहीं है, वैसा दृष्टिकोण नहीं है सत्य का, वैसी सम्यक से सुशोध सुशोभित आत्मोन्मुख दृष्टि नहीं है तो भैया फिर जमा खर्च है, बातों का जमा खर्च है, बातों के जमा खर्च से निर्माण नहीं मिलेगा। खूब चर्चा सुन लो छह उपशम की, बहुत सारे विद्वानों को सुन लो, बहुत सारी इधर उधर की क्रियाएँ कर लो आप, लेकिन यदि आपको अपने अंतर में आपका स्वयं का आचरण नहीं है, स्वयं का सम्यक चरण चारित्र ध्रुव की बरतती हुई सत्ता नहीं है, तो आपका किया धरा सुना समझा सब कुछ व्यर्थ है। तो ये देखो, अब अपनी ये ये चर्चा हो गई मूल बात कि चारित्र खलु धम्मो। अब अपन चारित्र की चर्चा कर रहा है, पंच महाव्रत के गुणों की अनुमोदना अपन ने कल करी, आज भैया अपन तीन गुप्ती की अनुमोदना कर रहे हैं। तो तीन गुप्ती की अनुमोदना करने के लिए चारित्र को तो सामने रखना पड़ेगा ना। चारित्र को सामने रखे बिना चारित्र की चर्चा कैसे हो सकती है? चारित्र की चर्चा करने के लिए भी चारित्र को तो सामने रखना पड़ेगा ना। और चारित्र भी कौन सा? निश्चय ध्रुव चारित्र, ज्ञान उपयोग की रमणता वाला चारित्र। ऐसा नहीं कि बाहर से बता दिया कि वो शुद्ध उपयोग में लीन है, भाई शुद्ध उपयोग होता क्या यही नहीं पता। या फिर ये कह दिया कि वो बाहर से भैया मौन है, गुप्ती में लीन है, भाई गुप्ती होती क्या यही नहीं पता। गुण में, गुण में आपको उनके गुण में आचरण हो, अर्थात वह पूर्णता से लीन है, लेकिन आपको गुप्ती का स्वरूप तो समझ में आए, आपको उस गुप्ती का रहस्य तो समझ में आए कि गुप्ती है क्या। तो भैया अपन देखो आप चर्चा करते हैं, अब मैं नहीं बोलूंगा, अब गुरु महाराज की गाथाएं बोलेंगी। अब गुप्ती में मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं तो गाथाएं पढ़ूंगा, मुझे गाथाएं जितनी मिलती जाएंगी, क्योंकि अध्यात्मवाणी यहाँ है नहीं, अब यहाँ जितना मोबाइल से सपोर्ट हो जाएगा बस उतना ही काम होगा। तो यहाँ गुप्ती, गुप्ती की गाथाएं, मन गुप्ती, वचन गुप्ती, काय गुप्ती में गुरु महाराज क्या कहना चाह रहे हैं। तो सबसे पहले चारित्र के वांचन में पांच महाव्रतों के बाद अब अपना वांचन चल रहा है तीन गुप्तियों का। तो गुरुदेव कह रहा है मन गुप्ति उवेशनम, मैं मन गुप्ती को कहता हूँ। सुनोगे? सुनोगे कि वीतरागी भावलिंगी महामुनि राज परम योगीश्वर जिनेन्द्र के समान लिंग वाले, जैसे जिनेन्द्र सर्वतः सर्वथा दिगंबर है, अपने ही दर्शन ज्ञान चेत आनंद में स्वरूप में परम आनंद का उपभोग करने में लीन है, वैसे ही जिनेन्द्र भगवान के लिंग के समान दिगंबर निर्ग्रंथ भावलिंगी महामुनिराज किस प्रकार अपने अतीन्द्रिय आनंद में मन वचन काय गुप्ती के द्वारा लीन रहते हैं, किस प्रकार अपने शुद्ध उपभोग को, शुद्ध उपयोग को निरंतर साधते हैं। ये देखो इसकी चर्चा को गुरुदेव क्या कह रहा है, मन गुप्ती उवेशनम, मैं मन गुप्ती का उपदेश कर रहा हूँ। क्या है? मन असुहु च अशुद्ध परवेशम, जो मन अशुभ का अशुद्ध, जो अशुभ क्रियाएं हैं और जो अशुद्ध है, प्रवेशम, मन का स्वभाव तो अशुद्ध और अशुभ क्रियाओं में प्रवेश करने का है। अशुद्ध में शुद्ध, शुभ और अशुभ दोनों आ गया और अशुभ में अशुभ पापों की प्रवृत्ति आ गई। मन का स्वभाव तो, मन की अनादिकाल का संस्कार तो अशुभम, अशुभ में च अशुद्ध, जो अशुद्ध है उसमें प्रवेशम, प्रवेश करने का है। भैया ऐसे मन के मिथ्या संस्कार को मन परिणय तिक्तम च, ऐसे मन के मिथ्या परिणमन को, ऐसे मन के अशुभ और अशुद्ध संस्कार को परिणय तिक्तम च, उस मन के परिणय को त्याग कर। देखो देखो देखो, पकड़ो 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 पकड़ो, उस मन के परिणय को त्याग कर, जो मन प्रति समय परिणय करता है, काय में, अशुभ में और अशुद्ध में, उस मन से परिणय त्याग कर, अर्थात उस मन में जो रमणता हो रही जीव के उपयोग की अनादिकालीन, जीव इस मन में मूर्छित होके जो इस मन में ही एकमेक होके बह रहा है, जो मन में ही एकाग्र होके बह रहा है, उस मन के परिणय को त्याग कर साधु की दशा। अब देखो मन गुप्ति प्रारंभ कैसे हो रही है। मन परिणय तिक्तम चा, ऐसे मन के परिणय को त्याग कर मन शुद्धप्पा प्रवेश मिलियम चा, जहां मन अपने शुद्धात्म स्वभाव में प्रवेश कर शुद्धात्म स्वभाव के अनुभव से शुद्ध उपयोग से मिलन प्राप्त कर लेता है, शुद्धात्म स्वभाव में मिलन प्राप्त कर लेता है, वहां से मन गुप्ति प्रारंभ हो जाती है। मन शुद्धप्पा प्रवेश मिलियम चा, जहां मन अपने शुद्धात्म स्वभाव में प्रवेश प्राप्त करके मिलियम चा, अपने शुद्धात्म स्वभाव के स्वानुभव में निमग्न हो जाता है, शुद्धात्म स्वभाव की अनुभूति में रत हो जाता है, शुद्धात्म स्वभाव शुद्ध प्रकाशमान चेतना में अनुरक्त हो जाता है, जहां मन अपने शुद्धात्मा मय हो जाता है, अर्थात जहां मन में भी पूर्ण रूपेण शुद्धात्म स्वभाव का अतीन्द्रिय आनंद का वेदन उपलब्ध हो जाता है, वहां, वहां मन शुद्धप्प प्रवेश मिलियम चा, जहां मन स्वयं शुद्धात्म स्वभाव में प्रवेश करवा, करने के लिए, सहकार करने के लिए तैयार हो जाता है। आज अपना मन बाधा पहुंचाता है। सुनो, ऐसे वीतरागी भावलिंगी महामुनिराजों के गुप्त मन की, मन गुप्ती की चर्चा सुनोगे तो जो अपने मन में अशुभ संस्कार है ना, वह धीरे धीरे टूटेंगे। धीरे धीरे अपना अशुभ मन जो अपने को अंतर जाने से रोकता है ना, उस मन की जो आदतें हैं, जो उसके संस्कार हैं, उन पे घा-, भारी आघात होगा।
भारी रूप भारी रूप से उन कर्मों पे घात होगा, दर्शन मोहिनी चारित्र मोहिनी कर्मों पे। अपनी लत, जो आदतें पड़ी ना, क्रोध, काम, मोह आदि रूप, राग रूप परिणमित होने की, उन मानसिक प्रवृत्तियों पे आघात होगा और वह संस्कार टूटेंगे। कब? इन भावलिंगी महामुनि राज के ऐसे मन गुप्ति की अनुमोदना करोगे ना, तो अपने अंतर के जो संस्कार है, अपने को मन जो अंदर नहीं जान देता, उसके संस्कार टूटेंगे। देखो गुरुदेव क्या कह रहे हैं, क्या मन परिणय टिकतम, इस अज्ञान में मन का परित्याग करके मन शुद्धप प्रवेश मिलियम चा, जब मन हट जाता है और शुद्धात्म स्वभाव में प्रवेश मिल जाता है, तब मन गुप्ति प्रारंभ हो जाती है। ऐसे वीतरागी भावलिंगी महामुनिराज ऐसे मन के परिणय को त्याग के, मन से भी शुद्ध होके, मन को रास्ते से हटा के, मन के अशुभ संस्कारों को रास्ते से हटा के शुद्धप्पा प्रवेश मिलियम, अपने शुद्धात्म स्वभाव में प्रवेश प्राप्त कर लेते हैं। जिस समय शुद्ध आत्म स्वभाव में प्रवेश प्राप्त करते हैं, उस समय से मन गुप्ति प्रारंभ हो जाती है। अब भाई हमारा मिलन कैसे होगा? हाँ, यदि तुम भी इस मन के अशुभ संस्कारों को तोड़ के वो चारित्र से शुद्धात्म स्वभाव में प्रवेश कर लेते हैं, दर्शन ज्ञान चारित्र तीनों से शुद्धात्म स्वभाव में प्रवेश कर लेते हैं, लेकिन अपन भी यदि इस मन के संस्कारों का परिहार करके, इस मन की शुभ अशुभ वृत्तियों को छोड़ के, इस मन के अशुद्ध संस्कारों को छोड़ के, यदि अपनी आत्मा भी, अपने अंतर आत्मा से भी यदि अपन इस शुद्धात्म स्वभाव में आचरण को प्राप्त करते हैं, बार बार स्वानुभूति को प्राप्त करते हैं, बार बार शुद्धात्म स्वभाव के अभ्यास को साधते हैं, तो भैया ये मन का अपन जो तिरस्कार कर रहे हैं, ये यही तो है परिणय तिक्तम, मन के परिणय का त्याग और जो शुद्धात्म स्वभाव का जो अपन थोड़ा थोड़ा अनुभव कर रहे हैं, जो थोड़ा थोड़ा शुद्ध स्वभाव की <clears throat> अनुभूति अपने को हो रही है, थोड़ी थोड़ी जो अपने को अनुभूति हो रही है, थोड़ा थोड़ा जो बहुमान आ रहा है, जो आत्म स्वभाव का आह्लाद उठ रहा है, जो रोमांच उठ रहा है, ये स्वभाव की जो महिमा उत्पन्न हो रही है, स्वभाव से निकट जो अपना अप, अपना आत्मा का जो मिलन हो रहा है, भैया ये भी तो अपना सम्यक दर्शन में मिलन है, सम्यक में अपना आचरण है, और ये सम्यक में आचरण ही तो अपना मन गुप्ती का मिलान है। भाई मन गुप्ती नहीं है, लेकिन मन गुप्ती से मिलान है। हम्म भाई मन गुप्ती क्यों नहीं है? मन गुप्ती इसलिए नहीं है कि अभी आपके कर्म भी शेष है और अभी आप आवृत्ति की भूमिका में बैठे हो, मन गुप्ती कहाँ से हो जाएगी? लेकिन यहाँ मन गुप्ती के जो धारी हैं साधु परमात्मा, उनसे आपका मिलान हो सकता है। कैसे? हवा में नहीं, अपने आचरण से। हवा में नहीं कि हाँ भैया जैसी महावीतरागी संतों को मन गुप्ती है वैसे ही मुझे मन गुप्ती है, ऐसी कल्पना नहीं।
जैसे उन्होंने मन के परिणय को त्याग दिया है, मन के शुभ अशुभ संस्कारों को धराशायी कर दिया है और मन को सामने से हटा के, मन की बाधाओं को सामने से हटा के अपने शुद्धात्म स्वभाव से मिलन को प्राप्त कर लिया है, अपने शुद्ध अतीन्द्रिय आनंद में प्रवेश को प्राप्त कर लिया है। यदि ऐसे ही आप अपने परम पुरुषार्थ के बल पे अपने स्वानुभव को उपलब्ध कर लेते हो तो यह आपकी मन गुप्ती से चारित्र की अनुमोदना है। अर्थात जैसे साधु अपने साध को, साध्य को साध रहे हैं, वैसे ये श्रावक भी उन्हीं के जैसे शुद्ध वीतराग मार्ग पे आरोहण करते हुए अपने साध को साध रहा है, मनमानी नहीं कर रहा। जिन भगवान ने जो मार्ग दिया है सबके लिए एक सा, जिस मार्ग पे साधु आगे बढ़ रहा है उस मार्ग पे ये श्रावक आगे बढ़ रहा है, दोनों के लक्षण मिल रहा है। साधु अपने लक्षण जिनेंद्र परमात्मा से मिला रहा है और श्रावक भी अपने लक्षण साधु परमात्मा से और जिनेंद्र परमात्मा से मिला रहा है। जैसे आप निमग्न है वैसे ही मेरा भी भाव है, वैसी अनुभूतियों का मैं भी स्वामी हूँ, वैसे ही शुद्धात्म स्वभाव से मेरा भी मिलन है। और क्या कह रहा है? तहां मन गुप्ती है। भैया जहां तुम्हें ये मन गुप्ती दिख रही है, कहाँ भैया? तम मन गुप्ती है, जहां भी ये मन गुप्ती दिखाई दे रही है, कहाँ? जमहा शुद्ध ध्यान सा स्वरूपम, जहां अपने आत्म स्वभाव का शुद्ध ध्यान उपलब्ध है वहीं ये मन गुप्ती दिख रही है। और यदि अपने शुद्धात्म स्वभाव का ध्यान उपलब्ध नहीं है तो तीन काल में भी मन गुप्ती होने वाली नहीं है। सीधी बात है आचार्य तारण स्वामी की। तो यदि आत्म ध्यान में लीनता है, जहां शुद्ध ध्यान सा स्वरूपम, जहां अपने आत्म स्वरूप का ध्यान है, शुद्धात्म स्वभाव का ध्यान है, अपने ध्रुव ज्ञान विज्ञान में स्वरूप का ध्यान है, वहां मन गुप्ती जानो। और जहां अपने ध्रुव स्वभाव का ध्यान नहीं है, राग आदि परिणाम की वृत्ति है, वहां मन गुप्ती नहीं हो सकती। आत्म ध्यान की अवस्था ही मन गुप्ती का मूल है। हम्म पर पर्याय की अनुरक्ति तो मन की चपलता है, पर पर्याय अज्ञान भाव को जानना मानना तो संसार का कारण है। जहाँ आत्म ध्यान में उपयोग तन्मय है, जहाँ आत्म ध्यान की साधना चल रही है, वही मन गुप्ती है। तो आचार्य देव कहते हैं भैया कहाँ शुद्ध ध्यान चासा स्वरूपम, अपने शुद्ध स्वभाव का ध्यान ही मन गुप्ती है।
अपन मिलान करें, अपने को धर्म ध्यान कितनी देर है, चेतन लक्षण में स्वभाव कितनी देर सामने रहता है, आत्मा जागृत कितनी देर रहती है, आत्मबोध में जागृति कितनी समय बनी रहती है। मैं शुद्धप्पा, मैं शुद्धप्पा, शुद्धप्पा नाम मेरा स्वभाव ही शुद्ध आत्मा है, मेरी जाति ही शुद्ध चैतन्य में चिद्रूप ब्रह्म स्वरूपी अतीन्द्रिय आत्म स्वरूप है। मेरा रोम रोम, मेरा प्रदेश प्रदेश, ऊपर सर के तालु से नीचे पेड़ तक, ये तो जड़ है। अरे इस जड़ के बीच में जो चेतन प्रवाहित हो रहा है वो चेतन ज्ञान घन पिंड प्रदेश प्रदेश से शुद्ध आत्म प्रदेशी ज्ञान आनंद स्वरूप से भरा हुआ है। क्या ऐसे चेतन चिदानंद चित भास्करम दिग दिगांतरम अपने अनंत ज्ञान स्वभाव का तुम्हें अनुभव होता है। आहा, ऐसा अनंत ज्ञान स्वभाव ये तुम्हारी दृष्टि में दृष्टिगोचर रहता है। धर्म ध्यान में लीन तुम्हारा उपयोग आत्मगुणों के चिंतन में निमग्न रहता है। तो जैसे साधु परमात्मा को पूर्ण मन गुप्ती है, उसी मार्ग पे आप भी आगे बढ़ रहे हो। क्यों? क्योंकि आप भी मन के शुभ अशुभ परिणामों से आत्मरोध ध्यान को परिहार करके धर्म ध्यान से अपने आत्म स्वरूप में आचरण करने का नाम ही सम्यक्त चरण चारित्र है। आप इसे उपलब्ध कर सकते हो इस भूमिका में, और यही आपकी गुप्ति है, यही आपका गुप्त अतीन्द्रिय आत्म स्वभाव है। लेकिन भैया रुचे तब तो कहना, आहा, जब ये बात अपनी लगे तब तो माला गुप्ततम गुणसा स्वरूपम, ये अनंत गुणों की माला, अनंत गुणों की ये माला मेरा गुणमय स्वरूप है। ये गुण मालिका अपनी तो लगे, अभी तो पराई लग रही है। हम्म, अभी तो गुण मालिका दूसरे की लग रही है। यदि ये गुण मालिका अपनी लगे, ये रत्नात्रय का अनंत वैभव अपने में जानने में आए, ये अनंत गुणों का निधान अतीन्द्रिय आत्मा, मैं शुद्ध आत्मा परमात्मा स्वरूप हूँ। यदि ऐसा स्वाभिमान अंदर से उछल के आए तो आह रोम रोम बिगस जाए, रोम रोम हुलस जाए, रोम रोम रोमांचित होके तार तार हो जाए, और रोम रोम से प्रदेश प्रदेश से एक ही गर्जना निकले, अरहम सर्वन्यम सिद्ध सिद्धम दवाम। मैं तो सर्वज्ञ स्वरूप, सिद्ध स्वरूप, परम अतीन्द्रिय आनंद में निमग्न अनंत केवल ज्ञान स्वरूप परमात्मा हूँ। ध्रुव ही मेरा धाम है। यह मन गुप्ती जिनेन्द्र देव के आज्ञा अनुसार जिन भगवान के द्वारा कही हुई, भैया एक एक गुप्ती का स्वरूप यदि एक एक साल तक भी कहो तो पूरा नहीं है, अपन तो अनुबोध न कर चलो। फिर गुरुदेव क्या कह रहा है भैया? वचन गुप्ती, वयन वचन गुप्ती। तो भैया वचन गुप्ती किसे कहोगे आप? मौन होके बैठना। हम्म। फिर बयन गुप्ती समासम, वयन गुप्ती वचन गुप्ती को कहते हैं, वचन गुप्ती का स्वरूप कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? जम बयन कहाँ भी न हो डिठम, जहां मुख से वचन कहने का कोई भी भाव ना हो, अंतर से दृष्टि ना हो कुछ कहने की, मुंह से कुछ कहने का नहीं कह रहा है वो बात तो व्यवहार है, लेकिन जम वयन कहाँ भी न हो डिठम, अरे किसी भी प्रकार के अशुद्ध वचन आपकी दृष्टि में ही दिखाई ना दे, किसी प्रकार के वचनों को बोलने का आपको कोई भाव ही ना हो, किसी भी प्रकार के वचनों से कोई कह रहा है तो उसे सुनने का भी कोई भाव ना हो, जहाँ वचनों के आलाप पे आपकी दृष्टि ही ना हो। तम बयन भवलादि, अरे जहाँ जिनेन्द्र भगवान के वचन, जिनेन्द्र भगवान ने जो वचन कहे हैं वह वचन वह आपके भाव अनुभव में उपलब्ध हो रहे हो, आपके अंतर भावनाओं में जिनेन्द्र भगवान ने जो वचन कहे हैं तब वह वचन आपके अंतर में भाव अनुभव से उपलब्ध हो रहे हो। जिन उपदेश समरही, और जिनेन्द्र भगवान के द्वारा जो उपदेश दिया गया है उस उपदेश अनुसार आपका आचरण हो तो समझो वचन गुप्ती। बाहर में वचनों को देखने की, शब्द रूप ये भाषा वर्ण रूप ये प्रपंच है ना, इन वचनों को देखने की कोई इच्छा ना हो, इन वचनों को कहने की कोई इच्छा ना हो, इन वचनों को सुनने की कोई इच्छा ना हो, कोई कह रहा हो तो कोई आपका कोई तात्पर्य ना रहे। और जो वचन जिनेन्द्र देव ने कहे हैं भवलब्धि, उन वचनों का भाव अनुभव हो, उन जिन भगवान के द्वारा कहे हुए वस्तु स्वरूप का भाव अनुभव हो, और जिन उवेशनम समराही, जिनेन्द्र भगवान ने जो आचरण कहा है उस अनुसार आपका आचरण हो तो वयन गुप्ती। यह मौन रहने की बात ही नहीं है, यहाँ तो कहने का सुनने का भाव ही नहीं है, यहाँ मुंह बंद करने की बात ही नहीं है, यहाँ तो वचनों पे दृष्टि ही नहीं है और भाव अनुभव में जिन भगवान की वाणी है, वेदन में जिन भगवान के वचन है, वेदन में आत्म स्वभाव का अनुभव है, भैया जिन भगवान के द्वारा कहा हुआ आचरण है, बयन शुद्ध सहावम, ऐसे शुद्ध वचन ही आत्मा का स्वभाव है, ये शुद्ध वचन ही आत्मा का अपना स्वरूप है। बयन शुद्ध सहावम, ये वचन ही आत्मा का रूप है। कैसा भैया? वयन जम केवलम ज्ञान स्वरूपम, अरे ये वचन ध्रुव वचन है। कैसे वचन है? केवल ज्ञान स्वरूपम, ये वचन ही तो केवल ज्ञान स्वभाव को उपलब्ध कराने वाले हैं।
केवल ज्ञानी परमात्मा के समान ध्रुव सत्ता को व्यक्त करने वाले हैं। ये वचन ही तो केवल ज्ञान की ज्योति को उपलब्ध करने वाले हैं। आप क्या देख रहा भगवान? तम बयन गुप्ती जानादि। तुम बयन गुप्ती तब जानो कब? तम बयन गुप्ती जानादि। क्या जानो वचन गुप्ती? बयन प्रवेश शुद्ध सम्यक्तम। जब आपका प्रवेश शुद्ध सम्यक्त में सत्ता में हो जाए, तब आपकी वचन गुप्ती। वयन अच्छे अविचल शुद्धम। अरे वीतरागी भावलिंगी मुनिराज के वचन अविचल शुद्धम, पूर्ण रूप शुद्ध है। उनके वचन अशुद्ध नहीं है। जैसा जिनेन्द्र भगवान वस्तु स्वरूप कहते हैं, वैसे ही वस्तु स्वरूप उनके मुखारविंद से निकलता है। उनके द्वारा कहा हुआ कुछ भी मिथ्या नहीं होता। वयन अविचल शुद्धम, वयन भासे शुद्ध सम्यक्तम। अरे जैसा जिनेन्द्र भगवान ने कहा है, वैसे वचनों को ही कहना और अपने शुद्ध सम्यक्त में स्वभाव में रत रहना और ऐसे अविचल वचनों को कहना, ऐसे शुद्ध वचनों को कहना जिसे सुन के भव्य जीव शुद्ध सम्यक्त को प्राप्त कर ले, उसका नाम जानो भाषा समिति। हम्म, अपन तो सोचते हैं कि भाषा समिति अर्थात भैया हितमित प्रिय वचन बोलना। हाँ, हितमित प्रिय वचन बोलना ये भाषा समिति है, लेकिन हितमित प्रिय वचन का मतलब नहीं, ये नहीं होता कि राग आदि के वचन बोलना, मीठे मीठे मायाचारी के वचन बोलना, मीठे मीठे इधर उधर के वचन बोलना, हितमित वचन, द्वेष के वचन नहीं बोलना, ये तो सही बात है। क्रोध के वचन नहीं बोलना, ये तो सही बात है। भैया क्रोध के वचन नहीं बोलना, लड़ाई झगड़े के वचन नहीं बोलना, ऐसी वाणी नहीं बोलना जिसको तो कोई ठेस लगे, ये तो बिल्कुल सही है। लेकिन भगवान, लेकिन हितमित वचन का अर्थ ये नहीं है कि राग भरे वचन बोलना, मायाचारी भरे वचन बोलना, लुभावने वचन बोलना, इसका नाम वचन गुप्ती नहीं। इन वचनों के आलाप से जम बयन कवहपि नहो डिट्ठम, अरे जहां वचनों को देखने का भाव ही ना हो, चाहे द्वेष के हो चाहे राग के हो, जहां वचनों की ओर दृष्टि ही ना हो, जहां इन अशुद्ध शब्द पुद्गल भाषा वर्ण रूप इन वचनों की ओर दृष्टि ही ना हो, जहां मात्र तम बयन, जहां जिन भगवान के वचनों के भाव अनुभव का भाव हो, जिन भगवान के वचनों के भाव अनुभव का भाव हो, जिन उवेशनम समयाय, जिन उवेशम समायाय, जिन भगवान ने जैसे आचरण को कहा है वैसे सम रही, वैसे ही आचरण को करना।
जैसा जिनेन्द्र भगवान आचरण कर रहे हैं वैसे ही आचरण को अंगीकार करना। अरे ऐसे अविचल शुद्ध वचनों को कहना जिस भाषा से शुद्ध सम्यक का ही उदय हो, शुद्ध वस्तु स्वरूप का ही उदय हो, भव्य जीव को भी स्वानुभव का ही लाभ हो, ऐसे शुद्ध वस्तु स्वरूप को कहने यही वचन गुप्ति है। जहां स्वार्थ खत्म हो जाए, जहां अहंकार मिट जाए, जहां पुद्गल भाषा वर्णा की रुचि टूट जाए, जहां राग द्वेष का परिणाम छूट जाए और भाषाएं शुद्ध सम्यक्तम, भाषा भी ऐसी हितमित में हो, ऐसी प्रिय हो जिस भाषा से भव्य जीव को शुद्ध सम्यक्त की उपलब्धि हो जाए, तो जानो वचन गुप्ति। लेकिन भाई उस वचन गुप्ति में क्या है? उस वचन गुप्ति में वयन शुद्ध स्वभावम, अपने शुद्ध स्वभाव का अनुभव है। वयन चम केवलम ज्ञान स्वस्वरूपम, अपने केवल ज्ञान में स्वरूप को उपलब्ध करने वाला शुद्ध भाव है। ये समझो शुद्ध ज्ञान उपयोग है। वहां वचनों से अपने केवल ज्ञान में स्वरूप का सहकार है, तो वचन गुप्ति। पुद्गल भाषा वर्णा को देखने का भाव ही नहीं है। <laughs> पुद्गल भाषा वर्णा के शब्दों से कोई मतलब ही नहीं है, और मतलब भैया प्रयोजन ही नहीं है, दृष्टि ही नहीं है। लेकिन दृष्टि काय पे है? जिन वचनों पे, जिन भगवान के द्वारा कहे हुए आचरण पे। दृष्टि काय पे है? अपने गुप्त स्वभाव को जानने से। काय पे है दृष्टि? बयन प्रवेश शुद्ध सम्यक्तम, अपने शुद्ध सम्यक्त में प्रवेश करने से, स्वयं के शुद्ध सम्यक्त में आचरण करने से। बयन गुप्ति कब जानो? जब वचन तुम्हें शुद्ध सम्यक्त की ओर ले चले। तुम्हारे वयन अविचल शुद्धम, इतने शुद्ध अविचल वचन हो जिन भावलिंगी संतों के वचन सुनने मात्र से, बयन भाषे, जिनकी भाषा मात्र से शुद्ध सम्यक्तम, शुद्ध सम्यक्त का लाभ उदित होता हो, शुद्ध सम्यक की गर्जना उत्पन्न होती हो, शुद्ध सम्यक का भयभाव फटता हो जिनकी वाणी से, जिनकी वाणी सुन के कोई भी भव्य आत्मा, कोई भी भविक जन शुद्ध सम्यक्त को उपलब्ध हो जाए, अपनी आत्म स्वभाव की दर्शन की स्थिति को प्राप्त कर जाए, सम्यक्त के महावैभव को उपलब्ध कर ले, संचय विभ्रम अज्ञान माया छूट जाए, तो समझो भाषा समिति के धारी वीतरागी भावलिंगी महामुनिराज बैठे हैं। भैया हम अपना मिलान कैसे करें? अरे तुम बताओ, क्या तुम्हें भी ऐसे जिन भगवान के वचन इष्ट लगते हैं? क्या क्या तुम भी जिन भगवान के वचनों के अनुसार शुद्ध सम्यक्त के मार्ग पे आगे बढ़ रहे हो? क्या तुम्हें भी शुद्ध सम्यक्त हृदयम जस सम्यक्तम जस हृदयम, क्या तुम्हारे हृदय में भी वो शुद्ध सम्यक्त है?
सम्यक शुद्धम हृदय ममस्तम तस् गुणमाला तस्य वीरजाम। क्या तुम भी ऐसे शुद्ध सम्यक की माला को अपने हृदय के अंतर में, अपनी अंतर आत्मा में गूंथते हो? ये तुम भी सम्यक की माला को अपने हृदय के अंतर में गूंथते हो? क्या तुम भी जिनेन्द्र भगवान के वचन सत्य है, ध्रुव है, प्रमाण है, ऐसी अकंप निष्ठा से जिन भगवान की वाणी को प्रमाण जान के क्या तुम भी तत्वार्थ का सिद्धांत रखते हो? जिन भगवान के वचनों के अनुसार सम्यक चरण चारित्र में आचरण करते हो, क्या तुम्हारी अंतर की आत्मशक्ति हम्म, शुद्ध वचनों का सहकार करती है? गुरु महाराज ने आवृत्ति श्रावक को उपाध्याय पदवी का धारी कहा है ना, क्या तुम भी जिन भगवान के वचनों को कहते हो, सुनते हो, सुनाते हो, क्या जिन भगवान के वचनों में तुम्हारा उपयोग रंजायमान होता है? यदि जिन भगवान की वाणी में आपका उपयोग रंजायमान होता है, जिन भगवान के वचनों में आपका उपयोग रंजायमान होता है, जिन भगवान ने जो कहा है वह वस्तु स्वरूप आपको लुभाता है, आप अपने अंतर अंतरोन्मुख दृष्टिकोण से यदि आप अपने अंतर में जिन भगवान के वचनों का रंजन करते हैं, आप निरंजन स्वभाव को अपनी दृष्टि में रखते हैं, तो आप भी वचन गुप्ति को प्राप्त करने की पात्रता प्रकट कर रहे हैं। आपके जीवन में भी ऐसी निर्ग्रंथ दिगंबर अवस्था आने वाली है जिसके धारी वीतरागी साधु महामुनि राज है। उनकी वचन गुप्ति को देख के, उनके अविचल शुद्ध वयनों को देख के, उनकी भाषा को सुन के, देखो ये जिन भगवान के वचन है, ये उन वीतरागी भावलिंगी महामुनिराज के वचन है। बयन भाषे जिनकी भाषा मात्र से शुद्ध सम्यक्तम, जीव को शुद्ध सम्यक की प्राप्ति हो जाती, स्वानुभूति में निमग्न हो जाता है। हम्म। जिनके उपदेश मात्र सुनने से जीव स्वानुभूति को प्राप्त कर लेता है, ऐसे ऐसे वो भी शुद्ध सम्यक्त को, वह स्वयं शुद्ध सम्यक में प्रवेश कर चुके हैं, वह स्वयं अतीन्द्रिय शुद्ध स्वभाव में लीन है। ये उनकी वचन गुप्ति, उनके वचनों से ही, उनकी भाषा से ही शुद्ध सम्यक का प्रकाश होता है। ये उनकी वचन गुप्ति के लक्षण है। भैया अनुमोदन तो करो, सहकार तो करो भैया। ऐसी वचन गुप्ति इस भाव में हम्म, पा पाओ या ना पा पाओ, लेकिन अभ्यास ध्यान के माध्यम से, समय के माध्यम से, तत्व चिंतन के माध्यम से अभ्यास तो इसी का करते हो। मौन होके रह, मौन होके बैठते हो, तो मौन में क्या करते हो? हाँ, मुंह बंद कर लिया, ये मुंह सिल लिया ये, अरे नहीं भैया, मौन जहाँ शब्दों का व्यवहार रुका हो तो अंतर, अंतर से भी शब्दों की मान्यता टूटे।
अंतर से भी मिथ्या शब्दों का, मिथ्या शल्यों का सहकार ना हो, अंतर से भी अविचल भाषा जो जिनेन्द्र भगवान की शुद्ध भाषा है, वह शुद्ध भाषा अपने हृदय में, जिन भगवान के वचन अपने हृदय में उपलब्ध हो तो समझो आपने मौन लिया। जिन भगवान के वचनों का चिंतन हो, जिन भगवान के द्वारा वस्तु स्वरूप कहा हुआ अपने प्रतीति में झूले, जिन भगवान ने जो वस्तु स्वरूप कहा है वह प्रतिबिंबित हो, वह आत्मा के रोमांच रूप उपलब्ध हो, आत्म स्वभाव के बहुमान रूप उपलब्ध हो। यदि जिन भगवान के वचनों का सहकार हो तो आपको भी लक्षण है काय के, हम्म, आपको भी लक्षण है कि आप सिद्ध शिला के वासी हो। भैया आपको भी लक्षण है क्या कि आप भी वीतरागता को उपलब्ध होने वाली आत्मा हो। यह है वचन गुप्ती। जब वचन व्यवहार रुक जाएगा, अशुद्ध वचनों से व्यवहार रुक जाएगा। हाँ, आवृत्ति श्रावक को थोड़े समय के लिए होती है ये घटना। जब वो मौन लेता है, समय करता है, ध्यान करता है, तत्व चिंतन करता है, तब वो अशुद्ध वचनों के व्यवहार से रुक जाता है। जब जिन देशना सुनता है, आत्म स्वभाव का बहुमान करता है, तत्व की जय जयकार करता है, तो उसका अशुद्ध वचनों का परिणमन रुक जाता है। रुकता है नहीं रुकता? तत्व चर्चा सुनते समय नहीं, उपयोग इधर उधर जा रहा है, इधर उधर लगे हैं, इधर उधर भटक रहे हैं, ऐसा नहीं। जहाँ शुद्ध वचन सुनते समय अशुद्ध संकल्प विकल्प मिला जाए, अशुद्ध संकल्प विकल्पों से हटने का भाव आ जाए, अशुद्ध संकल्प विकल्प दृष्टि में ना रहे और अपना शुद्ध निराकार चेतन स्वरूप दृष्टिगोचर हो जाए, तो भैया समझो अभी इस भूमिका में वचन गुप्ती का अनुबोधन है। वचन गुप्ती की पात्रता को उपलब्ध करना है। धीरे धीरे बढ़ेगी, धीरे धीरे बढ़ेगी और विकास में होगी और आनंद में स्थिति होगी और आत्मा का ज्ञान विज्ञान बढ़ता जाएगा। और भैया अब गुरुदेव काया गुप्ती को कह रहे हैं। हम्म, हाँ तो गुप्ती में ही पूरा दिन हो, पूरे टाइम हो गया भगवान, समिति तो कल पे गई आज फिर। तो भगवान गुरु महाराज काया गुप्ती को कह रहे हैं। काया गुप्ती, अब बताओ भैया मन गुप्ती तो समझ में आ गया, मन को मौन कर लिया। हम्म, भैया वचन गुप्ती तो समझ में आ गया, वचनों को मौन कर लिया। लेकिन भाई काया गुप्ती काया को मौन कर लिया मतलब जड़ बन के बैठ गए क्या? ये भी एक बहुत अच्छी रहस्य की बात है। काया गुप्ती मतलब आसन लगा के पद्मासन में बैठ के हाथ के ऊपर हाथ रख के नासार दृष्टि करके बैठ गए, ये काया गुप्ती हो गई क्या? अरे भैया ऐसा तो एक पत्थर की मूर्त भी बैठी रहती है, तो क्या उसकी काया गुप्ती हो गई?
नहीं भैया, इस शरीर की एकाग्रता तो है उनकी, काया गुप्ती में शरीर तो उनका एकाग्र है, एकाग्र है, लेकिन वो एक पाषाण की तरह अचेतन नहीं है। वह चौदह प्राण से संयुक्त होने वाले अरिहंत दशा को उपलब्ध करने वाले वीतरागी भावलिंगी महामुनिराज दस प्राणों से संयुक्त है, वर्तमान में सचेतन अवस्था में है। तो भैया उनकी सचेतन अवस्था में उनकी काय गुप्ति के विशेष लक्षण क्या है? अरे उनकी सचेतन अवस्था में उनकी काया गुप्ति का विशेष लक्षण है कृत कारित विशुद्ध परिणामन। जो कृत स्वयं करते हैं, कारित कराते हैं, विशुद्ध परिणामन। भैया उनकी काया गुप्ति का विशेष लक्षण है, काया गुप्ति को विशेष विशुद्धता की, काय गुप्ति विशुद्धम। गुरु महाराज कह रहे हैं काय गुप्ति विशुद्धम, मैं काया गुप्ति को विशुद्धता से कहता हूँ। भाई क्या है भैया गुरु महाराज काया गुप्ति? कृत कारित विशुद्ध परिणामन, जो स्वयं विशुद्ध परिणाम कर रहे हैं, जो स्वयं विशुद्ध परिणाम में निमग्न है, और कारित विशुद्ध परिणामन अन्य भव्य जीवों को भी विशुद्ध परिणाम में ही निमित्त है। यह है काया गुप्ति। खुद अपनी काया में एकाग्र है, अर्थात खुद काया से एकाग्र चित्त बैठे हुए हैं, स्वयं विशुद्ध परिणामों में लीन है और अपने अंतर में स्वयं ऐसे विशुद्ध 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 परिणाम में डूबे हुए हैं। उनके परिणाम अपूर्व अपूर्व और विशुद्ध पे विशुद्ध बढ़ते जा रहे हैं। और भैया कारित अन्य भव्य जीव को भी विशुद्ध परिणामों में निमित्त है, किसी के कसाय परिणाम में निमित्त नहीं है। जिनके सहज आचरण से कृत और कारित विशुद्ध परिणाम अपने आप ही इतनी विशुद्धता उनके अंतर में होती है कि कूड़ हिंसक पशु भी उनके सामने आ जाए तो भी विशुद्धि विशुद्ध परिणामों को उपलब्ध कर लेते हैं। इतनी विशुद्धि होती है कि कूर से कूर त्रियंच भी उनका कुछ नहीं बिगाड़ते। अरे सांप और नेवला भी सामने आके बैठ जाते हैं तो आपस में लड़ झड़ना झगड़ना भूल जाते हैं, उनको कोई घात नहीं करते। ये क्या है? ये विशुद्ध परिणामों का खेल है। अर्थात कृत कारित विशुद्ध परिणामन, भव्य जीवों को खुद विशुद्ध परिणाम में लीन है, भव्य जीवों के भी विशुद्ध परिणाम में कारण है। भैया क्या करते हैं भैया, क्या क्या है भैया विशुद्ध परिणामन, क्या है ये कृत कारित विशुद्ध परिणामन? तो आचार्य देव स्पष्ट करते हैं, कृतम च, भाई क्या करते हैं, कृतम च कम दहनम, वो क्या कर रहे हैं भैया, क्या है एक विशुद्ध परिणामन? वो क्रिया से, उनकी काया कलेश की क्रिया से, काय की एकाग्रता से, कृत उनकी क्रिया से कम ढहनम, ये कर्मल ढह रहे हैं।
बहुत अच्छे सुनो, उनकी इस काया गुप्ती से विशुद्ध परिणामों में जो लीन कृत कार्य जो विशुद्ध परिणाम में लीन है, ऐसे साधुओं की कृतम च कम ढहनम, उनकी इन काया गुप्ती से ऐसे विशुद्ध परिणामों से कर्म ढहनम, कर्म ढह रहे हैं, और कृतम च कृत और भाई कारितम तिभी कम विवर्धो। अरे भैया कृत से उनके ऐसे शुद्ध विशुद्ध परिणामों से खुद के कर्म ढल रहे हैं, कृतम तम और उनकी क्रिया से उनके कराने से भी तीनों प्रकार के कर्म विवर्धो, तीनों प्रकार के कर्मों का ही निरोध हो रहा है। द्रव्य कर्म, भाव कर्म और नो कर्म, इन तीनों कर्मों का कृत तम तिभि कम विवर्धो, तीनों कर्मों का परिहार हो रहा है। अर्थात स्वयं के विशुद्ध परिणाम से तो उनके कर्म ढल ही रहे हैं, लेकिन अन्य भी जीवों को जो कारित विशुद्ध परिणाम में जो निमित्त बन रहे हैं उनसे भी तीनों प्रकार के कर्मों का निरोध हो रहा है। वो आश्रम नहीं कर रहा है, बंद नहीं कर रहा है, कर्तृत्व के भाव से कुछ नहीं कर रहा है। उनके कृत कारित विशुद्ध परिणामम, उनकी क्रिया और उनका कार्य दोनों, उनकी कार्य और उनका करना और कराना, ये सब कुछ कहने में आ रहा, करना कराना, ये सब तो विशुद्ध परिणाम में ही है। जहां ऐसे विशुद्ध परिणाम हो वहां काया गुप्ती। भैया काया गुप्ती से मिलान करना बहुत मुश्किल समझो। क्यों? क्योंकि इस समय अपनी काय की स्थिति तो नहीं है। क्योंकि बोलना भैया एक घंटे ध्यान लगाने बैठने में ही सुबह के ना पसीना आ जाता है, चार बार आसन बदला जाते हैं। भैया बाहर की काया की एकाग्रता तो नहीं है, एक घंटे में चार आसन हो जाते हैं क्या ना, नासार दृष्टि भी नहीं है, हाथ पे हाथ रखने में भी हाथ दुखने लगते हैं, पंचर शरीर है। लेकिन भव्य आत्मा ये देखो यहाँ से मिलान करके बताओ, क्या तुम स्वयं विशुद्ध परिणामों में रहते हो और तुम्हारे निमित्त से अन्य जीवों के विशुद्ध परिणाम होते हैं या राग द्वेष के परिणाम होते हैं? तुम लोगों से मिलते हो तो तुम्हें देख के लोग शोक मनाते हैं या हर्षित हो जाते हैं? तुम लोगों को राग द्वेष कर परिणामों को बढ़ाने में निमित्त बनते हो या लोगों को सम्यक के परिणामों को उज्जवल करने में निमित्त बनते हो? लोगों की विशुद्ध भावनाओं में तुम तुम्हें तुमसे लोगों की विशुद्ध भावनाएं बढ़ती हैं या तुम्हें देख के लोगों की कसाएं बढ़ती हैं? दूसरों से कोई लेना देना नहीं है, दूसरों को क्या हो रहा है, दूसरों से क्या कर रहा है, दूसरे को क्या परिणाम हो रहा है, ये उसका उपादान है, उसकी उसकी बात है। तुम्हारे निमित्त से उसके जो परिणाम होने वो हो रहा है, लेकिन तुम्हारे अंतर में विशुद्धता ना होने से, अपने अंतर में विशुद्ध परिणाम ना होने से, अपने अंतर में स्वभाव जीवत्व की रुचि ना होने से, पर पे दोष दोषारोपण करने से, पर को अपराधी मानने से, पर को कर्ता मानने से, पर को नाना प्रकार से अनंत अनंत पर्याय में देखने से, अपने से जो कर्तत्व, भोक्तत्व और राग आदि के जो संस्कार अपने अंदर से अशुद्ध परिणाम उदित होते हैं, उन अशुद्ध परिणामों के उदय से सामने वाले से प्रतिकार के रूप में अपने को राग, द्वेष, अशुद्ध परिणाम मिलते हैं। और भगवान यदि अपने अंदर विशुद्धि आ जाए कि सब जीवात्मा सब आकर्ता, सब भगवान आत्मा सब आभोक्ता, सब जानन हारे केवल ज्ञानी परमात्मा के समान सब सिद्धत्व को उपलब्ध होने वाली आत्माएँ, यदि अपने परिणामों में अपना ओम नमा ओवन सिद्ध नमो नमा, अपना ओंकारमय निराकार वीतराग विंद स्वरूप यदि वो अपने अनुभव में आ जाए या हो मैं तो ज्ञायक प्रभु परमात्मा हूँ, यदि अपने अंतर में विशुद्ध भाव उपलब्ध हो जाए, ओहो मैं तो चैतन्य में आत्मा हूँ, और मैं तो ज्ञानानंद स्वरूपी परमात्मा हूँ, समस्त द्रव्य जुदा है मुझसे, समस्त पर पर्याय परिणमन जुदा है मुझसे, मैं तो स्वयं ज्ञान विज्ञान में चेतन चेतन पदार्थ हूँ। अरे ये नश्वर काया में नहीं हूँ। अरे ये नश्वर काया में दिखने वाले ये सारे जीव ये नश्वर काया नहीं है। जब मैं नश्वर काया नहीं हूँ तो ये भी नश्वर काया नहीं है। इन, इन, इस शरीर से, ये जो शरीर मेरे संयोग में है, इस शरीर से होने वाला परिणमन स्वतंत्र है, और जो शरीर मेरे संयोग में है, जो पुद्गल शरीर मेरे संयोग में है, उन पुद्गल शरीरों से होने वाला परिणमन भी सुनिश्चित है। ये पुद्गल का होने वाला विश्व का सारा परिणाम परिणमन सुनिश्चित है। यही वस्तु स्वरूप की व्यवस्था है, यही जिन भगवान के वचनों का उपदेश है। मैं किसी का करता नहीं, कोई मेरा करता नहीं। यदि ऐसा साम्य भाव आपके अंतर में रहता है तो काय गुप्ती। अरे भैया, काय गुप्ती में शरीर की स्थिरता होना चाहिए, आप तो साम्य भाव की बात कर रहे हो। यही तो बात है बस। इसी को तो कहते हैं कि दृष्टि का फेर। अज्ञानी को बाहर की शरीर का परिणमन दिखेगा, ज्ञानी को ज्ञान का परिणमन दिखेगा। ज्ञानी की दृष्टि उस सूक्ष्म अतीन्द्रिय सत्य को देखेगी जो अंतर में प्रविष्ट होता है। और अंतरंग में काय गुप्ती की शुरुआत गुरु महाराज ने स्पष्ट कहा है, भैया काय गुप्ती अर्थात काय गुप्ती विशुद्धम, काय गुप्ती विशुद्धता का नाम है, कृत कारित विशुद्ध परिणामन, जहां करने में भी विशुद्ध हो और कराने में भी विशुद्धता हो।
और भैया करना कराना पर में कहीं भी नहीं है। यहाँ करोगे तो भी कर्म ढलेंगे और कराओगे तो भी तीनों प्रकार के कर्म ढलेंगे। यहाँ तो कर्म ढलने से अभिप्राय है बस, और कर्म ढलते हैं मात्र साम्य भाव, साक्षी भाव से। किसी का करता नहीं, किसी का भोगता नहीं। एक सूक्ष्म दृष्टि, विशुद्धता की दृष्टि। ओहो, मैं तो ज्ञायक ज्ञान विज्ञान में पर स्वभाव, ज्ञायक ज्ञान स्वभाव, ज्ञान विज्ञान में ही चैतन्य तत्व भगवान आत्मा हूँ। जहाँ दृष्टि अतीन्द्रिय स्वभाव को लखे, जहाँ दृष्टि अनंत केवल ज्ञान में सत्ता को लखे, जहाँ दृष्टि पर पर्याय पर परिणमन पे दो दोषारोपण ना करे, जहाँ दृष्टि सब कर्म विभाव परिणामों को स्वतंत्र जाने और मैं आकर्ता भोक्ता अपने सिद्ध स्वभाव को स्वानुभव में उपलब्ध करे, वहां आप अपना मिलान आप साधु परमात्मा की काय गुप्ती से कर सकते हैं। भाई चलते फिरते, हाँ चलते फिरते, उठते बैठते, उठते बैठते आप मिलान कर सकते हो। भाई काय से, काय गुप्ती से, बिल्कुल भैया। लेकिन साधु तो जंगल में एकांत में बैठ के नासाग दृष्टि से हाथ पे हाथ रख के अपने अनंत चतुष्टय का उपभोग करके ध्यान में लीन रहते हैं। काय गुप्ती तो उनकी है, हाँ उनकी ऐसी शुद्ध विशुद्ध परिणामों की ऐसी काय गुप्ती की अनंत अनुमोदना है, बार बार सहकार है भैया। लेकिन आवृत्ति भूमिका में ये संभव नहीं है। और गुरु महाराज ने निश्चय स्वरूप तो दे दिया ना कि उनके अंतर में ऐसी विशुद्धता है, कृत कारित कर्मों का क्षय है, विशुद्ध परिणामों की उपलब्धता है। ये निश्चय स्वरूप है। ये निश्चय स्वभाव से जहां आप इस काया से भिन्न अपने निराकार तत्व का बोध प्रकट कर रहे हो, वहां है चेतन आपका मिलान है भावलिंगी महामुनिराज से। आप उनके शिष्य हो, आप तारण तरन जिनेश्वर वीतरागी भावलिंगी मुनिराज के सच्चे शिष्य हो। इन जगत के तारणहार चलते फिरते निर्ग्रंथ महामुनिराज उनके सच्चे शिष्य हो आप। वे कब है उनके सच्चे शिष्य? जब आपके अंतर में विशुद्ध परिणाम हो। भैया एक बार ग्रहण तो करो कि मैं तो भगवान आत्मा हूं, अतीन्द्रिय आत्मा हूं, मैं तो ज्ञाता दृष्टा आकर्ता अभोक्ता चैतन्य स्वभावी परमात्मा हूं, कोई मेरा करता नहीं और मैं किसी का करता नहीं। एक बार अपने सूक्ष्म अतीन्द्रिय स्वभाव का दर्शन तो करो। इस अतीन्द्रिय स्वभाव के दर्शन में जैसे भावलिंगी निर्ग्रंथ महामुनिराज अपने अनंत ध्यान में अपने चिद्रूप ब्रह्म स्वभाव का दर्शन कर रहे हैं, जैसे वो अपने अतीन्द्रिय आत्मा का रसास्वादन चख रहे हैं, वैसे यदि तुम भी ऐसा ही ध्यान करोगे अपने आकर्ता अभोक्ता स्वभाव का, तो तुम्हें भी वो इस शुद्धात्म स्वभाव का दिग्दर्शन होगा जो दर्शन उन्हें हो रहा है।
जो वो उपभोग कर रहे हैं शुद्धता का, वो शुद्ध उपयोग में उपभोग कर रहे हैं। तुम शुद्ध ज्ञान उपभोग में उपभोग कर सकते हो। वो शुद्ध उपयोग में लीनता का, चारित्र में स्थिरता का उपभोग कर रहे हैं। तुम सम्यक चरण चारित्र में रमणता का उपभोग कर सकते हो। दोनों में कोई अंतर नहीं आने वाला चैतन्य। उनने भी शुरुआत यहीं से करी थी तो आज वो वहाँ है। तुम भी शुरुआत यदि आज अंतर चारित्र से करो, आत्मरमणता से करो, तो कल तुम्हारा दिन भी भावलिंगी संतों का है। कल तुम्हारा जीवन भी ऐसे समस्त प्रपंचों से मुक्त होके, पांच पापों का त्याग करके, इन मन वचन काय की चपलता को छोड़ के ऐसी काया गुप्ती, मन वचन काय गुप्ती में है। भैया गुप्त हो जाओ, अपने गुप्त ज्ञान का सहकार करना ही सर्वश्रेष्ठ गुप्ति जानो। जहां अपना अतीन्द्रिय आत्मगुप्त स्वभाव अनादिकाल से जिसे देखा नहीं था, अनंत काल से जिसका अनुभव नहीं किया था, अनंत काल से जिस आत्म स्वरूप से अनजान था, उस आत्म स्वभाव का अनुभव उपलब्ध कर लेना ही गुप्ति जानो कि हो मैं तो केवल ज्ञान विज्ञान में चैतन्य स्वभावी परमात्मा। ऐसे चैतन्य स्वभाव का अनुभव उपलब्ध कर लेना ही इसका नाम है गुप्ति। गुप्त स्वभाव जहां दिखाई दे, दिखाई देता है अपना ज्ञायक में अतीन्द्रिय आत्मा, अपना ज्ञायक में अतीन्द्रिय शुद्धात्मा, स्वस्वरूप परमात्मा, जिसमें आतीन्द्रिय अतीन्द्रिय आनंद ही आनंद है, जिसमें अतीन्द्रिय शुद्ध विलास है, जो अपने अतीन्द्रिय शाश्वत शुद्ध स्वरूप में रम रहा है, अतीन्द्रिय स्वरूप में रम रहा है, अतीन्द्रिय ज्ञायक ज्ञान स्वरूप में रम रहा है। अरे चैतन्य राज्य, एक बार एक बार एक बार अंतर हृदय से अनुमोदन तो करो कि हो मैं नश्वर देह में नहीं, मैं तो विशुद्ध शुद्ध चेतना में निवास करने वाला ज्ञायक आत्म राम। एक बार तो ध्यान धारण करो चेतन कि वह निर्विकल्प सूक्ष्म आत्मस्वरूप मेरी ही अद्भुत ज्ञायक चेतना है। देखो तो, देखो तो, देखो तो, वो निर्जन वन में कैसे वीतरागी भावलिंगी महामुनिराज काया की स्थिरता से मन वचन काय की गुप्ति सहित कैसे आत्म ध्यान में तल्लीन है, कैसे गुप्त अपने चैतन्य आनंद में निमग्न है, कैसे अपने अतीन्द्रिय आत्म स्वभाव का उपभोग कर रहे हैं, कैसे अंतर ध्यान में लीन अपने ज्ञान स्वभाव में स्थिर है। ओहो, उनके ऐसे सकल चारित्र को देख के, उनके ऐसे सकल गुणों को अपने ध्यान में धारण करके एक बार तो गुप्त स्वभाव में तुम भी प्रवेश करके देखो कि वैसा ही अचल ज्ञान और वैसा ही अचल आनंद तुम्हारी अंतरात्मा में भी है। उनके समान गुणों की व्यक्तता करने की सामर्थ्य तुम्हारे अंतर में भी है। एक बार यदि तुम अंतरोन्मुख दृष्टि करोगे तो वैसा ही अनंत शोर तुम्हें अपने अंतर में दिखाई देगा। देखो देखो देखो, उनके ध्रुव बयान तुम्हें इस शुद्ध सम्यक का ही उपदेश प्राप्त करा रहे हैं। तुमसे कह रहे हैं भव्य, देखो वो भावलिंग मुनिराज कह रहे हैं, वो तारन तरण जिनेश्वर कह रहे हैं, वो जिन तारन तरण कह रहे हैं कि हे भव्य, जैसे गुणों में तू मुझे देख रहा है, जैसे अविचल आनंद में शांति में तू मुझे देख रहा है, एक बार दृष्टि पलट के अंतर देख, वैसा ही अनंत स्वानुभव, वैसे ही आत्मा की अनंत महिमा तेरे अंदर प्रकाशित हो रही है। एक बार स्वानुभूति में देख तो शुद्धम प्रकाशम शुद्धात्म तत्व, वह अनंत शुद्धात्मिक वैभव, वह अनंत चेतना का नाद तेरे ही अंतर में रोम रोम से उदित हो रहा है, रोम रोम से उदित हो रहा है। अनंत गुणों में विलस रहा है तेरा यह अतीन्द्रिय आत्मा, अनंत गुणों में विलस रहा है तेरा ये सूक्ष्म स्वरूप, अनंत गुणों में अनंत चैतन्यता में हुलस रहा है तेरा ये अनंत चैतन्य सरोवर। अरे जिनके गुणों का तुम अवलोकन कर रहे हो, उन गुणी परमात्मा के वचनों का भी तो सहकार करो। एक बार दृष्टि पलट के तो देखो, वैसा ही शुद्ध सम्यक शुद्धम हृदय ममस्तम। उनके वचनों की भाषाएं, बयान जो उनके वचन है, जो उनकी भाषा है, उस भाषा की कला ही ये है कि जो भी उनकी भाषा को, जो भी इन वीतरागी महामुनि राजों से उपदेश को तुम नहीं लोगे क्या? जो भी इस वीतरागी भावलिंगी मुनिराजों के उपदेश को प्राप्त कर लेता है, जो भी इन आचार्य भगवंतों के उपदेश को प्राप्त कर लेता है, शुद्ध सम्यक्त, शुद्ध सम्यक्त से संयुक्त हो जाता है। हे पात्र भव्य आत्मा, कि तेरे अंतर वो पात्रता नहीं कि तू आचार्य परमात्मा के इन वचनों को ग्रहण कर जाए। गुरु के वचन अवध कर ले, गुरुदेव के इन वचनों को अवध कर ले, जो अपने अंतर में पी जाए, निष्ठा से धारण कर ले कि हो मेरे गुरु का उपदेश, शुद्ध सम्यक का वैभव, जिन भगवान के वचनों का सहकार, गुरु के वचनों को जो अवध कर ले, धारण कर ले, उन्हें भूले ना, उन्हें अपने हृदय में बैठा ले, वह भव्य जीव इन गुप्तियों के रहस्य को जान जाएगा। अरे गुप्त स्वभाव को जो जान गया, उसके लिए गुप्तियां क्या है रे? एक समय की धारा ही तो है।
कुछ नहीं है। मन वचन काय की व्यवहार गुप्ती कुछ नहीं है। उसके लिए तो अपने गुप्त स्वभाव की रमणता ही सर्वत्र है। चलते फिरते हुए भी गुप्त स्वभाव में रमण करता है, उठते बैठते हुए भी गुप्त स्वभाव में रमण करता है, बोलते बताते हुए भी मौन स्वरूप में रमण करता है। अरे गुरुदेव की वाणी में ही पहले ही आया है, सिद्ध है सिद्ध स्वभाव, सिद्ध स्वभाव का साधक देखे ना कही, सुनी ना कही, हित उपजय ना कही, बोले तो ना बोले। वो देखते हुए नहीं देखता, बोलते हुए नहीं बोलता, अरे कोई बोले तो भी नहीं बोलता। सिद्ध है सिद्ध स्वभाव, वो तो अपने सिद्ध स्वभाव में मल, मद मस्त रहता है, आनंद में ही मस्त रहता है। देखो ऐसी बात है कि बोलते हुए भी मौन, चलते हुए भी स्थिर। भैया ये है गुप्त स्वभाव की महिमा। भैया ये महिमा किसको समझ में आएगी? भैया जिसे स्वभाव की रुचि है उसको ही भाएगी, जिसको स्वभाव का आनंद प्रिय है उसको ये गुप्तियां समझ में आएंगी। और नहीं तो भैया याद कर लो, तेरह प्रकार का चारित्र होता है। क्या क्या होते हैं तेरह प्रकार के चारित्र में? तो ये पांच महाव्रत सुने हमने, तीन गुप्ती सुनी हमने और पांच समिति सुनी हमने। वही गुप्ती क्या होती है? परिभाषा याद है। अरे भव्य आत्मा, परिभाषाओं से कल्याण नहीं होता, आत्मा की दृष्टि के परिवर्तन से कल्याण होता है। आपकी दृष्टि यदि आपके स्वभाव के सन्मुख आई है, आपका उपयोग यदि आपकी चैतन्य स्वभाव के लिए पलटा है, यदि आपका अंतर हृदय, आपकी अंतर आत्मा यदि जिन भगवान के वचनों के प्रति समर्पित हुई है, तो ये गुप्ती समझ में आएंगी अंतर से, अनुभव से। अपने गुप्त स्वभाव को जानने के लिए गुप्त दृष्टि चाहिए। गुप्त दृष्टि अर्थात सूक्ष्म दृष्टि, जिस दृष्टि को मन वचन काय से कोई लेना देना नहीं हो, जो मन वचन काय से गुप्त हो, अर्थात मन वचन काय से बात ही ना करती हो, मन वचन काय के लिए जो दृष्टि मौन हो, जो दृष्टि मात्र अपने आत्म स्वभाव से मिलन करती हो, अपने आत्म स्वभाव से बोलती हो, जो दृष्टि अपने गुणों से ही बात करती हो, ऐसी गुप्त दृष्टि चाहिए जो संसारियों को दिखाई ना दे और अपने आत्मा से मिलन करती रहे। जो मन वचन काय को दिखाई ना दे, जो कर्मों को दिखाई ना दे और अपने सूक्ष्म स्वभाव से गुटरगु अंतर ही अंतर आत्मरस की चर्चा होती रहे, आत्मरस का मिलन होता रहे, अंतर आत्मा से जय जयकार उत्पन्न होती रहे, ऐसी गुप्त दृष्टि हो तो अब भी इसी काल में, इस पंचम काल में कल्याण हो जाए। और हो ही गया सम्यक दर्शन उपलब्ध होने से, आत्म दर्शन होने से, स्वभाव से मिलन होने से, अनंत काल से जिस नदी को नहीं पाया था उस निधि को पा ही लिया।
जब भैया सम्यक दर्शन को पाया है तो ज्ञान चारित्र को भी प्रगटाएँगे, निश्चित प्रगटाएँगे, कोई रोक सकता नहीं। ऐसे अविचल गुरु के वचन अवध कर ले, पी जाओ कि गुरुदेव आपके वचन सत्य ध्रुव और प्रमाण, मेरा रोम रोम इन वचनों के लिए समर्पित है। भैया ऐसे सदगुरु की महिमा, ऐसे वीतराग गुप्त स्वभाव की महिमा, ऐसे अचल ज्ञान का वैभव जिन ज्ञानियों के अंतर बरतता है, जिन सम्यक दृष्टियों को ऐसा शुद्ध दर्शन प्रिय लगता है, उनके जीवन में ऐसा गुप्तियों का सहकार उपलब्ध होगा। ऐसे जिनेन्द्र भगवान के वचन है और जिनेन्द्र देव गुरुदेव की आज्ञा है, माला गुप्तम गुण स्वरूपम। हे भव्य जीव, इस गुण मालिका को अपने स्वरूप से गूथो। हे भव्य जीव, इस रत्नत्रय गुणावली को, इस रत्नत्रय की गुण मालिका को गुथस गुण स्वरूपम, अपने स्वरूप में ही गूथो। जैसे जैसे इस निश्चय चारित्र को जानोगे, जैसे जैसे इन गुणों को अपने स्वरूप में गूथोगे, वैसे वैसे ये मालिका, ये व्यवहार भी निश्चय और व्यवहार के साथ उपलब्ध होती जाएगी। अंतर में प्रतीति बढ़ेगी और बाहर में संयोगों से दृष्टि हटती जाएगी। दृष्टि हटेगी पर सृष्टि अपने आप बदल जाएगी। दृष्टि विलास अंतर में आत्मा स्वभाव में विलास करेगी, मुक्ति प्रवेश मोक्ष मार्ग अपने आप खुलता जाएगा। भैया ऐसा गुरुदेव का रहस्य है, ऐसे गुरु महाराज के बहुत सूक्ष्म सूक्ष्म रहस्य है। भैया ऐसी शुद्ध दृष्टि में विलास करो और मुक्ति में प्रवेश स्वयं में भी हो जाएगा। ऐसी जिनेन्द्र सर्वज्ञ परमात्मा की हम समस्त पात्र भव जीवों के लिए एकमात्र आज्ञा है। बोलिए जिनेन्द्र भगवान की अमृतमय शुद्ध जिन देशना की जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, जय।